रोशन टैली अकेड़मी नारायंग पेठे में थे मी वाइभवी नेलिकर तुन्छा सग्राइन सवागत करते। अच्छा आपले वीडियो चा विश्या हे Income Tax, Direct Tax Income Tax, Indirect Tax, Direct Tax असे शब्द आपले काना वर बरेज रेला News Channel, Newspaper की वा डिसक्शन मननना आलेले आसता। काई वेल अपले माना मते तरशा बदल कंफ्यूजेन असत typ की है है नोकी टइरेक्ट टैक्स ने का प्रकार तर थ्याँ पर कि जो डाईरेक्क्टट टैक्स है मांजे इनकम टैक्स है तरशा बदला आज़ा els Yeah Samson आज़को क्रों तो समसुन ग्यारा रहूंた टैक्स से बेसीकली दोन कैटागिर리ं इसे है एक है डायरेक्ट टैक्स, आने दूसरा है इन्टारेक्ट टैक्स, तेब एकी इंकम टैक्स OutdoorTalk आता यह इंकम टैक्स विशाई अजोन डीटेल महित्ती करूं घ्यना करता अपनेक एक्जाम्पल गेऊ Mr. A आहे अनि हा Mr. A सर्वीस करतो आनि तयाला 10 महिनाला पंच्विस हजार उपे सालरी में ते तयासबरो वर यह Mr. A नी एक घर आहे तची एक प्रोपरेटी आहे ती तैनी रेंट वर दी ले लिया है अनि तयाला 10 महिनाला 10,000 रुपे तचागें स्ट रेंट में ता अनि तिसरी कोश्टम जे तैनी बैंकें मदे FD ठेवले लिया है अनि ता FD वर वर्षभराची ती FD तैनी ते ठेवले लिया है अनि तया वर 5,000 रुपे तेला इंट्रेस्ट में ना रहे मां ता मिस्टर एज हो अहे तयाचे जी मेल कत है वर्षभराची ती मकाये यश्चना रहे सालरी 25,000, मांजे वर्षवरा चे सालरी तैचे 3,00,000 रुपे हाउसिंग रेंट जे तेला मेलना रहे 10,000 पर मन्त यह युशवानी मांजे वर्षवरा तैचा आगेंस तैचे मेलका तसना रहे 1,20,000 रुपे आणी एवडी चे इंट्रेस्ट 5,000 आसा सगल विडून correlation будем 4万5,000 यह तेचा वरिषाच उतपनने जाना आथा हेजे तेचा वरिषाच उतनना है यह उतनना वर इनकम वर टेल सा तैकस देआवा लापतो unions tax में और पॉरिषद जिक्त हैं में ल्एकारा थे पना पॉरिषद आखात। हर ना थोड़ा पोरिशन काड़ुन तो गवर्मेंट लाब पे कर तो वणुन सार capitalist हचा इंकम वर्ठ тебе ऑज़ा इनकम वर्ठ वर्ठ किवा इनकम टैक्स असे की टैक्स असे चार लाघभण 5 ज़ाघ इनकम बर खोगट तो वद्धित सासर 20 स संफिक हे वर चार जिए सअचार बैकी 8,615 तेनी गवर्मेंट लाज इंकम टेक्स मनुन पेगेला नंतर तर चाकड़ेजे का उतपन न उड़नार है जया है 4,66915 तर चाकड़े उत्ती ते तेचे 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 सवताच आता उतपन न जाजानी ते तो यूटिलाईस करू शक्तो टैक्स पे के लिए नंतर सा सो पोरिशन है तो सग्रा तो परस्नली कुठे तैचा मन मरजी प्रहाणी यूटिलाइज करू शक्तो सो बेसिकली ही कंसेप्ट है डायरेक्ट टैक्स नाणी इंकम टैक्स ची अग्ता चा उधारना था पंट्चे बगितलो तैया प्रमाणी सालरी, हाउजिंग, रेंट, एफडी, वरचा इंट्रेस्ट मजे कुपली तुम्ही इन्वेस्ट्मेंट के ले ले असे तैता इन्वेस्ट्मेंट वरचा जे तुम्हाला रिटर्स में आ रहे ते तुम्हां इं इंकम है, तो जे काई सोर्सेज है जा चतना पलेला इंकम जनरेट होना रे, तैसा ज्चिकन सूर्सेज वर अपलेला टैक्स बढ़ा वा ला लगतौं और टैक्स किती भंढ़ायचा, बरेड़ाचा काय कैल्कुलेशन अहें, तैसा जे कैल्कुलेशन असे लते दार वर्शी भे भेरी हो शक्त और जा वरशी तो पना है तया वरशी तो जो काई नियाम है तो नियाम लाओं तुम्हाला तुम्हाला टाक्स पे करावा लागतो हूआ? पड़ बेसिक कॉंसेप्ट ही आए कि तुम्छा income मतला portion तुम्हाला गवर्मेंट ला पे करायला लागतो, So this is income tax औनी direct tax पाकाश है मी संगी है तुर्पाइट चा दोन कैटेगरी इस ऐए Direct औनी indirect Direct Tax विशेगल अज अपन सम्झूंगे तुल्ह Roshan Tele Academy चा YouTube चैनल वर Indirect Tax विशेगल चा वीडियो अपन भी अप्लोड के लेला है तो तुम्ही नक्की बगुन गया मंजे तुम्हला direct tax और indirect tax यहां परक लग्षा दियें